नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज। आइए आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। स्टार्ट करते हैं, जानते हैं सबसे पहले हम लोग कॉन्वेक्स या कॉन्केव दोनों lens में, पहले हम लोग कॉन्वेक्स lens में देखते हैं कि principal axis किसको कहता है। तो ये जो मैंने यहाँ पर खींचा लाइन, इसे कहते हैं principal axis, जो ऑप्टिकल सेंटर और सेंटर ऑफ curvature, जो lens का जिस ये खोखले एक तरह से जो भी स्फेरिकल पार्ट्स से ये बना है, उसका जो सेंटर होगा, उसके सेंटर तथा सेंटर ऑफ कर्वेचर्स के बीच जो लाइन खींचा जाता है, या आप ये बोल सकते हो कि एक स्ट्रेट लाइन जो कि सेंटर ऑफ curvature से सीधे होकर के गुजरती है, जो फोकस से होकर के गुजरती है, वो ही क्या कहलाता है, principal axis कहलाता है। लेकिन जब कभी भी lens में इसको डिफाइन करना होगा तो आप ये बोलोगे कि centre of curvature, centre of curvature तथा आपको कहाँ से, ऑप्टिकल सेंटर से होकर के गुजर रहा हुआ जो लाइन होता है, जो स्ट्रेट लाइन होता है, उसको हम लोग कहते हैं principal axis. लोग अक्सर भूल जाते हैं principal axis का डेफिनेशंस, तो मैं आपको principal axis का डेफिनेशंस भी वीडियो के लास्ट में दे दूंगा, आप चाहोगे तो उसका नोट्स जो है तैयार कर लेना। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि principal axis के पैरेलल्स, जहाँ पर principal axis दिखाया गया है, तो principal axis के पैरेलल्स जितने बीम्स ऑफ लाइट्स जाते हैं, ठीक है, ये जो principal axis है, ठीक है, और जो कि ऑप्टिकल सेंटर से होकर के गुजरेगा, और यहाँ पर <clears throat> जो principal axis के पैरेलल्स जितने भी बीम्स ऑफ लाइट जाते हैं वो सभी principal axis को एक पॉइंट्स पर काटते हैं, जो कि principal axis के पैरेलल्स गए, ठीक है, और दर्पण से ये जो हमारे पास lens है, सॉरी, यहाँ पर जो हमारा lens है, lens से रिफ्रैक्ट होकर के, रिफ्रैक्ट होकर के जो एक पॉइंट्स पर मिलते हैं, कंसीडर होते हैं एक पॉइंट्स पर, जिस पॉइंट पर principal axis को वो काट रहे होते हैं, उसी पॉइंट्स को क्या कहते हैं हम लोग, principal focus कहते हैं। मुख्य फोकस या principal focus उसी को कहते हैं जहां पर कि इस लाइंस को क्या कर रहा है, काटा जा रहा है, ठीक है ना। सभी, सभी बीम्स ऑफ लाइट, जितने भी बीम्स ऑफ लाइट हैं, सभी रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ पर मिलेगा, रिफ्रैक्शन के बाद कहाँ पर मिलेगा, फोकस पर मिलेगा। सभी प्रकाश के अपवर्तन के बाद मुख्य फोकस पर आकर के मिल जाता है, ये याद रखेंगे। और जहाँ पर मिलता है उसे ही principal focus या मुख्य फोकस कहते हैं। इतना सा तो दिमाग में आपको आ गया होगा, ठीक है।
अब बिहार बोर्ड के स्टूडेंट यदि इसका डिफिनीशंस को लिखेंगे तो वो क्या लिखेंगे कि प्रधान अक्ष के समांतर आती हुई प्रकाश की किरणें lens से अपवर्तन के बाद प्रधान अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है वही बिंदु प्रधान फोकस या principal focus कहलाता है, जिसको कि आप एफ से दिखाते हो। क्या दिखाते हो? जिसको एफ लेटर के द्वारा दिखाते हो। इसकी जो डिस्टेंस है उसको छोटी एफ से दिखाते हैं। अब आते हैं हम लोग इसके डिफिनीशंस को कि पहले जो डेफिनेशन था हमारा कि आप, अ, principal axis किसको कहोगे, तो the straight line, यहाँ पर the straight line passing through the pole and the centre of curvature, centre of curvature of the spherical mirror is called principal axis of a spherical mirror. तो मिरर में अगर डिफाइन करना होगा तो ये कहोगे कि सेंटर ऑफ curvature और पोल से होकर के जो लाइंस क्रॉस होता है उस लाइंस को हम लोग क्या कहते हैं, principal axis कहते हैं। यही चीज़ें अगर lens में डिफाइन करना होता तो straight line passing through the optical centre and the centre of curvature of a, uh, lens is called principal axis of a spherical, uh, principal axis of the lens. तो इस तरीके से lens में डिफाइन किया जा सकता है। हम यहाँ पर lens में भी इसकी परिभाषा को लेकर के आए, थोड़ा अलग टाइप से है। The principal axis of a lens also known as the prince optical axis is a straight line that pass through the center of the lens and contact the two centers of curvature of its surface. मान लो कि, कि जो सरफेस का ये बना हुआ भाग होता है उसके जो सेंटर ऑफ कर्वेचर्स होंगे, दो सेंटर ऑफ curvature होंगे, दोनों सेंटर ऑफ curvature और क्या ऑप्टिकल सेंटर, दोनों से होकर के जो गुजरेगा लाइंस, उसी को हम क्या कहेंगे, उसी को कहेंगे कि principal axis. ठीक है, उसी को कहेंगे हम लोग principal axis. अब यहाँ पर light rays travelling along the principal axis do not change the directions. इसके डायरेक्शंस चेंज नहीं होते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा एक पॉइंट जो है वो अलग है। Light rays travel, uh, along the principal axis do not change directions. ये डायरेक्शंस चेंज नहीं कर सकते, थोड़ा सा भी ये बेंड नहीं होते हैं अपने, uh, अपने पद से और वो सीधे निकल जाते हैं। जितने भी principal axis से जितने भी light of beam of light को गुजारोगे वो सभी के सभी क्या हो गए, एकदम सीधे निकल जाएँगे, वो हल्का सा भी बेंड नहीं होता है, ये याद रखिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाले तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सके। ठीक है, आज के इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।